ranchi के लापुंग थाना क्षेत्र में गोलीबारी हुई है। गोलीबारी में एक युवक की मौत हो गई है और दूसरा घायल है। राजेश नामक शख्स की मौत हुई है, संदीप अस्पताल में भर्ती है। गोलीबारी के पीछे उग्रवादी संगठन का भी हाथ हो सकता है। अंधेरे की वजह से नहीं हो सकी अपराधियों की पहचान। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां गोलीबारी में एक शख्स की मौत हो गई है और दूसरा शख्स गंभीर रूप से घायल है। राजेश नाम का के शख्स की मौत हो गई और संदीप नाम का जो शख्स है वो घायल है, अस्पताल में भर्ती है। ये बड़ी खबर राजधानी ranchi से। गोलीबारी के पीछे उग्रवादी संगठन का भी हाथ हो सकता है, ऐसी आशंका जताई जा रही है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अंधेरे की वजह से अपराधियों की पहचान नहीं हो सकी है। ranchi के लापुंग थाना क्षेत्र में गोलीबारी में एक शख्स राजेश की मौत हो गई है। संदीप की जो स्थिति है वो गंभीर बनी हुई है। ज्यादा जानकारी ले सहयोगी इमरान हमारे साथ बने हुए हैं। इमरान, ये बड़ी खबर मिल रही है, राजेश नाम का शख्स है जिसकी मौत हुई है इस गोलीबारी में और संदीप नाम का वो शख्स है जो घायल हुआ है। क्या कुछ इसके बारे में पूरी जानकारी मिल पाई है? कौन थे वो लोग जिन्होंने गोलीबारी की?
देखिए, ranchi के ग्रामीण इलाके लापुंग का यह पूरा मामला है। लापुंग थाना क्षेत्र में देर रात तकरीबन बारह से एक बजे के आसपास अचानक गोलियों की तड़तड़ाहट जो है वह सुनाई दी, जिसके बाद आनन फानन में ग्रामीण एक जगह जुटे तो पता चला कि दो युवकों को गोली मारी गई है, जिसमें एक युवक राजेश नामक व्यक्ति जो है वह घटनास्थल पर इसकी मौत हो गई, जबकि संदीप नामक व्यक्ति जो दूसरा युवक था जो गंभीर रूप से घायल था उसे उठा करके स्थानीय हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां स्थिति गंभीर बनी हुई है। हालांकि गोलीबारी के पीछे कौन से लोग हैं और किस वजह से घटना को अंजाम दिया गया है यह भी स्पष्ट नहीं हो पाया। लेकिन लापुंग का जो पूरा क्षेत्र है वो उग्रवादी प्रभावित क्षेत्र है। ऐसे में आशंका जाहिर की जा रही है कि पी एल एफ आई या टी पी सी जैसे जो उग्रवादी संगठन के लोग हैं उनके द्वारा पूरी घटना को अंजाम दिया गया है। वहीं दोनों ही जिनको गोली लगी थी उनके बारे में भी पुलिस खंगाल रही है कि इनका बैकग्राउंड क्या है और इनकी गतिविधियां किस तरह की रहती थी, क्योंकि जिस तरह से गोली मारी गई है उसे ये प्रतीत हो रहा है, जानकारी मिल रही है कि सोची समझी साजिश टारगेट फिक्स करके जो अपराधी थे वह पहुंचे थे, जिसके बाद दोनों ही युवक को गोली मार दी गई, जिसमें एक युवक की मौत घटनास्थल पर ही हो गई, जबकि दूसरे युवक की स्थिति जो है वह गंभीर बनी हुई है। हाल के दिनों में ग्रामीण इलाकों में अपराधियों का तांडव जो है वह देखने को मिला है। कहीं गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया जा रहा है, कहीं पर फायरिंग कर समाज सेवी जनप्रतिनिधियों को निशाना बनाया जा रहा है। तो अब जाकर के लापुंग इलाके में ही दो लोगों को गोली मार दी गई, जिसमें एक की मौत घटनास्थल पर हुई है, जबकि दूसरी की स्थिति गंभीर बनी हुई है।
बहुत बहुत शुक्रिया इमरान तमाम जानकारियों के लिए।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।